नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं बताऊंगा कि L P R system उसको रीस्टोर कैसे करें। जैसे प्लांट बहुत दिनों से बंद है और इसे फिर से स्टार्ट करना है तो उसे हमें क्या करना चाहिए, आ, किस तरह एक एक वाल्व को हम चेक करेंगे और फिर से उसे कैसे चालू हालात में करेंगे, इस वीडियो में हम जानेंगे। दोस्तों सबसे पहले मैं बता देता हूं कि हमें वाल्व को चेक करना है चलाने से पहले कि कौन कौन से वाल्व खुले हैं। जैसे कि यहाँ चेम्बर से जो सेक्शन लाइन आ रहा है तो यहाँ पर ये वाल्व, तो इसे खोलना है। उसके बाद और यहाँ देख सकते हैं कि ये है लिक्विड लाइन, तो ये रिसीवर से आ रहा है, तो ये वाल्व एक बंद हुआ था पहले, और ये जो है यहाँ से जाकर L P R में जाता है, वहाँ सोलेनॉइड वाल्व लगा हुआ है, तो ये खोलना है, ठीक है। इसे बाद में भी खोल सकते हैं। इसके साथ साथ वहाँ पर एक एक्सटेंशन वाल्व है, एक एक्सटेंशन वाल्व लगा है उसी में, तो उसे सेट कर लेना है या बंद हो उसे खोल भी लेना है, ठीक है। उसके बाद ये कंप्रेसर से जो आ रहा है सेक्शन, उसको भी हमें खोल लेना है अगर बंद होगा तो। उसके बाद कंडेंसर को चालू हालात में कर देना है, उसके पंप को पानी पकड़ा देना है। जैसे ये कंडेंसर है, बाहर कंडेंसर दिख रहा है, उसका पानी पकड़ा देना है। जैसे कि देख सकते हैं कि पानी आना शुरू हो गया है, आपको मैं दिखाता हूँ जूम करके। तो ये पंप चालू हो गया है, ठीक है। कंडेंसर का सभी वाल्व को चेक कर लेना है कि कोई बंद तो नहीं, तो सभी चेक करके ही कंप्रेसर को चलाना है, ठीक है। मैं भेज रहा हूँ किसी आदमी को उसको चेक करने के लिए ये वाल्व सभी खुला है या नहीं। तो यहाँ इस तरह चेक होगा, ठीक है। ये वाल्व खुला है, बाकी वाल्व सभी खुला है, चेक कर लेंगे। ये रिसीवर है, रिसीवर के वापसी वाल्व जो होता है, जो कंडेंसर से आता है, अगर वो बंद हो तो उसे खोल लेना है। साथ ही साथ ये जो रिसीवर का लिक्विड लाइन है तो ये बंद हो तो उसे खोल लेना है, ठीक है। तो यहाँ से तो बंद नहीं है, लेकिन यहाँ से बंद है, ठीक है, जो लिक्विड लाइन रिसीवर से आ रहा है, तो ये खोल लेना है। तो ये सारे वाल्व खोल कर और जो भी कंप्रेसर चलाना है, जैसे कि हमें फोर चलाना है, तो अगर ये डिस्चार्ज वाल्व बंद हो या वहाँ से कोई वाल्व बंद हो तो उसे चेक कर लेना है और उसे खोल देना है, ठीक है। सेक्शन बंद रहेगा। अब मैं दोस्तों सबसे पहले तो मैं ये लिक्विड लाइन को खोलूँगा और ये बंद हो तो बाद में इसे खोलेंगे।
लीकेज हो तो थोड़ा ग्लैंड को टाइट कर देंगे तो बंद हो जाएगा। यहाँ तक लिक्विड आ रहा है, ये है जहाँ से एक्सपेंशन होकर सोलेनॉइड वाल्व होकर एल पी आर में जाता है, ठीक है। जहाँ तक सोलेनॉइड वाल्व है वहाँ तक तो गैस आ गया है, जब सोलेनॉइड चालू होगा फिर जाकर एल पी आर में लिक्विड जाएगा। हम यहाँ इसे खोल लेते हैं, जो सेक्शन वाल्व है इसे हम खोल लेते हैं। बस खोल लो आप, ये पूरा खोल लेते हैं इसे। उसके बाद ये है पैनल जो है एल पी आर का, जो दोनों लिक्विड पंप है उसका पैनल है। इसे पैनल को हम ऑन करेंगे और अगर वहाँ बंद होगा तो उसे भी खोल लेंगे। तो वहाँ बंद नहीं किया है तो उसे उसी तरह छोड़ देंगे। इसके साथ साथ मैं आपको यहाँ दिखाता हूँ, ये दोनों पंप का जो है, देखते हैं कि ये दोनों पंप है, आ, दोनों पंप का जो लिक्विड लाइन जा रहा है चैम्बर में लिक्विड पंप से, तो अगर तीन चैम्बर है तो तीन लगा हुआ है, जितना भी चैम्बर है उतना लगा होगा। तो जो भी चलाना है तो यहाँ से हम खोल लेंगे। तो दो इसमें खोलना पड़ेगा, दो चैम्बर को चलाना है तो दोनों खोलेंगे हम। बस दोनों पूरा ही खुल गया,
पूरा खोला इसमें तो थोड़े।
बस बस बस। तो ये दोनों खुल गया है। अब सारा वाल्व जो है ये कंप्लीट हो चुका है। तो ये अभी आ, क्योंकि इसको वैक्यूम किया गया था तो थोड़ा लिक्विड कम है, तो सोलेनॉइड वाल्व चालू है तो इसके अंदर लिक्विड आ रहा है। जैसे ही इसका लेवल कंप्लीट होगा ऑटोमेटिक लिक्विड जो है बंद हो जाएगा, सोलेनॉइड वाल्व बंद हो जाएगा। तो जब तक सोलेनॉइड वाल्व बंद होता है तब तक हम इंतज़ार करेंगे, क्योंकि सोलेनॉइड वाल्व बंद बंद होगा तो यहाँ पर इंडिकेट करेगा, फिर हम कंप्रेसर को चालू करेंगे। रूम के अंदर में जहाँ पर इवोपोरेटर लगा होता है वहाँ कोई वाल्व बंद हो तो जैसे सेक्शन लाइन में अंदर इवोपोरेटर के पास में वाल्व बंद हो, उसे दोनों वाल्व को खोल लेना है, या एक लिक्विड लाइन हो या सेक्शन लाइन हो, ठीक है। ये सारे करने के बाद तो देख सकते हैं दोस्तों कि सोलेनॉइड बंद हो गया है और लेवल इसका पूरा हो गया है। यहाँ देख सकते हैं कि इंडिकेटर बंद हो गया है। अब हम कंप्रेसर को स्टार्ट करेंगे।
तो यहाँ देखते हैं कि ऑयल प्रेशर उठा लिया है, ठीक है। दोस्तों देखते हैं कि कंप्रेसर लोड ले चुका है।
डाउन हो गया।
देंगे सभी काम अच्छी से कर रहा है, पंप भी अच्छे से काम कर रहा है, सोलेनॉइड वाल्व भी अच्छे से इसका कटआउट काम कर रहा है, ठीक है। गैस भी चेक कर लेंगे, जहाँ गैस अभी यहाँ है आधा से ज़्यादा है तो ठीक है अभी। तो इस तरह दोस्तों बड़ी आसानी से आप किसी भी प्लांट को जो एल पी आर है उसे रीस्टोर कर सकते हैं, एक एक वाल्व को चेक करते हुए, जैसे मैंने बताया उस तरह आप चेक कर सकते हैं, ठीक है। आशा करता हूं कि इस वीडियो से आपको कुछ न कुछ सीखने को मिला होगा। मिलते हैं किसी और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।